Welcome back to Streamers. तो आज करीब मैं चार दिनों बाद, मतलब मैं सीरियसली चार दिनों बाद अपने गाल के मसल्स की एक्सरसाइज कर पाई। इन द सेंस मतलब मैं ई करके स्माइल कर सकती हूँ, हम्म वाली भी स्माइल कर सकती हूँ। तो हुआ क्या, चार दिन पहले यानी कि वेडनेसडे को मेरे यहाँ ना गाल में थोड़ा थोड़ा दर्द था। मुझे लगा, मैंने लगता है कोई गाल अपना ज़्यादा खींच लिया व्लॉग व्लॉग बनाते हुए, वो जो पहले संडे का व्लॉग आया था ना, कितने पहले लग रहे हो वाला, तो उसके वजह से हुआ हो सकता है। बट मैंने सोचा इतने दिनों बाद क्यों होगा। मैंने बोला चलो होगा, कुछ लग गया होगा, सो गई होंगी इस साइड से। अगले दिन सुबह उठी, दर्द तेज़ हो गया और सुबह ब्रश करते हुए जब मैंने ब्रश पीछे किया तो दर्द करने लग गया। एंड then I discovered कि पीछे से मेरे सारे गम्स ढीले हैं, मतलब लचक लोई क्या कहते हैं, मतलब ढीले ढीले से थे। फिर मैंने मम्मी को बताया सुबह, मतलब एकदम ब्रश करके, मम्मी मम्मी पीछे का गम धीरे हो गया है, धीरा ढीला सा लगता है। फिर मम्मी ने बोला लगता है तेरा widom tooth निकल रहा है। मैंने बोला अच्छा, एक और डार। मैंने बोला ठीक है भाई तुम भी आ ही जाओ। पर बात ये थी, मुझे टेंशन किस बात की हुई, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे मेरे फाइनल सेमेस्टर के प्रैक्टिकल थे। एंड I was like अगर ये दर्द बढ़ता गया बढ़ता गया तो मैं बोलूँगी कैसे। वहाँ ज़्यादा टेंशन थी। मैंने बोला हो गया, मतलब पेपर आज सैटरडे है जब मैं वीडियो शूट कर रही हूँ, ये आज ख़त्म होके हटे हैं, प्रैक्टिकल मेरे ख़त्म है, थ्योरी अभी बाकी है फाइनल सेमेस्टर की। तो ये हुआ था। तो मैंने बहुत गूगल सर्च करी पिछले तीन चार दिनों में widom tooth के बारे में। जो मुझे मिला वो था डॉक्टर ने दांत निकालने का तरीके, दांत निकालने के बाद की सूजन। अरे जो दांत उग रहा है उसका भी कुछ तो बता दो, ज़्यादा कुछ मिला ही नहीं। तो उस दिन जिस दिन दर्द था, मैंने सुबह सुबह एक नौ बजे क्लास लगती है मेरी, <laughs> तो उन टीचर्स को बताया, तो वो टीचर अपना experience बता रही थी कि कैसे widom tooth उनके चारों के चारों निकालने पड़ गए थे। मैं ऐसे बस इस मतलब यहाँ है नीचे लोअर राइट जॉ में है, तो मैंने बोला तुझे निकालने की ज़रूरत ना पड़े, मुझे वैसे ही डेंटिस्टों के चक्कर लगाने में बड़ा वो होता है, मुश्किल सी लगती है। क्या कितने देर तक मुँह आ करके खोल के बैठे रहो। हुआ चलो जी, मैम का experience सुन लिया, नौ बजे वाली टीचर का experience सुन लिया। उसके बाद मैं सोच में पड़ गई, ये जो छोटे बच्चे होते हैं, मतलब आ, मेरी जो नीस आपने पहले किसी वीडियो में देखी होगी, छोटी सी, तो वो जब छोटी थी तो उसके हाथ में जो भी आता था, लिटरली जो भी आता था, चाबी, ताला, हाथ हूथ सबका पकड़ के आई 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 करके खाने लगती थी। और जब मेरे widom tooth पीछे गम फटा, मतलब अभी भी फटा हुआ है, पूरा निकला नहीं है, वो ऐसे फट फट के नज़र आता है बीच में से दांत। तो जब भी मैं उसको मतलब दर्द होता था ना, ऐसा मन करता था मेरे पास जो भी पड़ा ना मैं सच्ची में उसको चबा लूँ और वो जल्दी निकले, ऐसे खिचखिची मचती। फिर मैंने सोचा what can be the reason कि ये इतने लेट लतीफ़ मेहमान क्यों आते हैं हमारे मुंह में, अपने बाकी साथियों के साथ नहीं निकल सकते थे, ये अलग से स्पेशली क्यों आते हैं। फिर मैंने सोचा जब हमारे पहले के दांत निकले थे, मतलब मिल्क tooth के पहले गम फाड़ के निकले थे ना, इसके ऊपर तो कोई मिल्क tooth था नहीं जो वो ठक्का मार के निकलेगा, पहले से ही छेद बना हुआ है जो। तो मैंने ये फाइनली मतलब दिमाग में घुसाया कि जब हम छोटे बच्चे थे, जब हमारा मिल्क tooth भी नहीं निकला था, गम्स में से फाड़ के दांत निकलते होंगे, उस समय की फीलिंग कैसी होती है वो इस समय अच्छे से याद रहे ताकि दिमाग में, ठीक है, बहुत अच्छे से दिमाग में स्टोर हो, इसलिए ये दांत निकलता है। पता नहीं फैक्ट्स क्या है, पता नहीं, but this is my thinking, तो ये मत बोलना कि इसी के ब्लॉग में मैंने देखा था ये information, it is just my thinking. और उसके बाद धीरे धीरे करके बाकी लोगों को पता लगा, बाकी टीचर्स ने भी बताया, तो सबने बहुत सारे अच्छे अच्छे नुस्खे बताए कि ऐसे ऐसे करो बेटा, दर्द कम होगा, वो कम होगा। सो फाइनली फाइनली मैं हंस के एक बात कर सकती हूँ। आज बाहर बारिश हो रही है इसलिए मैं घर के अंदर ही व्लॉग बना रही हूँ। तो मौसम बड़ा अच्छा हो गया, बहुत गर्मी थी पिछले बहुत दिनों से। और फिर इन दिनों मतलब मैं ऐसे थी, रोटी खानी हो मुंह बड़ा नहीं खुल रहा है, मम्मी चावल बना दो, चलो जी चावल खा रही हूँ। How do I eat, चलो खा लिया, मतलब ज़्यादा टेढ़ा नहीं करना पड़ा, ऐसे थोड़ा सा टेढ़ा करके ताकि इस साइड ना जाए, क्योंकि मैंने पढ़ा था गम्स के अगर बीच में ट्रैप हो जाए तो बहुत सारी मुश्किलें हो सकती है जो फट रहा है गम, तो ऐसे खा रही थी। उसके बाद सबसे मुश्किल काम था ब्रशिंग। जब गम्स फटे, पीछे तक फट रहे हैं, तो ब्रश कर रही हूँ मैं, इस साइड मज़े से हो रहा है, इस साइड ब्रश में टूथपेस्ट लगा के कर रही हूँ, पर जब वो चूली मारनी होती है ना पानी लेके बू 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 करके, अभी भी नहीं हो रहा है, मतलब मुझे क्या करना पड़ता है यूजुअली हम क्या करते हैं, रुको करते हैं, इस साइड से हो नहीं रहा है मेरा, इसलिए मेरे को पकड़ना पड़ गया कि कहीं इसमें दर्द ना हो जाए। तो अब इस साइड टूथपेस्ट लगा रह जाए, करूँ तो करूँ क्या, ढंग से हो नहीं रहा। अब बड़ा मज़ेदार सीन आएगा, कृपया कर अपनी हंसी थोड़ी भी कंट्रोल ना करें, हंसना हो अच्छे से हंसिए। तो पानी भरो पहले मुंह में, फिर ऐसे मुंह टेढ़ा करो और करो फिर इधर का सारा क्या होगा, फिर जाके उसको अब थू करना हो, अब वो फोर्स ना लगे क्योंकि ये सारे गाल उसके साथ जुड़ा हुआ है पीछे से और वहाँ से भी फट रहा है गम। दुविधा, एकदम ही दुविधा। किसी एक वीडियो में मेरा कमेंट भी आया हुआ है, दुविधा something, I remember the whole comment, पर पूरा कमेंट रेलिवेंट नहीं था, ये वहीं से वर्ड याद आया है। तो वहाँ से मतलब फिर फू तो होगा नहीं, मतलब फिर मुझे करना पड़ता था पूरा मुंह बेसिन में ऐसे नीचे झुका के आगे बढ़ते हैं, कहानी यहाँ थोड़ी ख़त्म होती है। इसके बाद चलो जी, अब मैंने लगानी थी एक क्लास, वही वाली जो मैं आपको पहले भी बताती हूँ ना, मैं बच्चों की क्लास ले रही थी एक, और वो बच्चे तो हैं बड़े मज़ेदार, वो कोई ना कोई जोक आके तो बताएंगे, कुछ ना कुछ ऐसा तो ज़रूर कहेंगे जिसमें हंसी आए। अब हुआ क्या, एक टंग ट्विस्टर की क्लास थी, मेरा दिमाग यहाँ दांत में लगा हुआ है, थर्सडे की बात है, वेडनेसडे को निकलने दर्द शुरू हुआ था, थर्सडे को ज़्यादा था। तो मैं ऐसे, बच्चा लोग मेरे को हंसाना मत बस, आज मेरे दांत में बहुत ज़्यादा <laughs> दर्द है और हंसा जा नहीं रहा। और तभी भी मतलब इतनी हंसी आ रही थी, बच्चों ने तभी भी इतने अच्छा अच्छा मतलब जोक क्रैक कर रहे थे ना, मतलब हंसाते रहते वो बच्चे। मुझे ऐसे पकड़ के बैठना पड़ा, मैं हम्म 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 कर रही थी। और उसके बाद मेरी फ्रेंड ने मेरे को कॉल किया, कहती Navnita तू तो तोतली हो गई है। अरे भाई दाढ़ निकल रही है, आधे शब्द तो बोले ही नहीं जा रहे। उसके बाद एक टीचर ने भी कॉल किया था, तो वो भी पूछ रहे थे बेटा आज अभी भी नहीं निकल रहे हैं ढंग से वर्ड्स, ठीक है, वो पीछे दाढ़ के बड़े पंगे हुए हैं, अभी भी दर्द है, मतलब सूजन है, तभी बाल खोले हुए हैं ताकि पता ना लगे, ठीक है। <laughs> तो वो कहते बेटा कौन सा वाला द है ये दार के लिए? मैं ऐसे सर ये वाला ये वाला, मतलब समझाया। उसके बाद जाके मेरे को बहुत सारे नुस्खे मिले थे कि पुराने ज़माने में लोग नीम की दातून बनाते थे। नीम भी दो प्रकार की होती है, उस समय पता लगा मेरे को कि एक मीठी होती है और एक दूसरी वाली होती है। तो उस दिन घरेलू नुस्खे, उस दिन मतलब हम आधा घंटा चर्चा हुई है पुराने ज़माने <laughs> और आजकल के वजह से क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं दांतों को। फाइनली the moral is, दांत बड़े कीमती हैं, इन्हें संभाल के रखिए। आपके जो ये दांत है लास्ट वाले मेहमान, होपफुली ये सीधे आए सबके, ताकि मैंने पढ़ा था कहीं पे नेट पे कि 3.2 मिलियन दांत widom teeth निकाले जाते हैं यूएस में।
सो होपफुली वो कभी आपका ना हो, आप उनमें से ना हो, आपके सही सलामत हो, यही है। बाकी मेहमान जी थोड़ा आराम से और अच्छे से निकलना, ज़्यादा दर्द मत देना। हाँ स्वेलिंग कम हो चुकी है बट अभी भी ना यहाँ नीचे है और यहाँ दर्द होता है। तो पहले जब मैं हाँ रुको रुको, मैं तो अभी ख़त्म करने वाली थी, एक और मज़ेदार बात बताती हूँ। तो बाहर वॉकिंग कर रही थी मैं, जहाँ पहले आपने सारी वीडियोस देखे ना, उस वाले एरिया में मैं वॉकिंग कर रही थी। न्यूटन का ग्रेविटेशन का लॉ जो घुसा है सिर के अंदर, जो समझ आया है ना, उनका तो एप्पल गिरा था, मेरा तो ये दांत और दर्द करने लग जाता था ग्रेविटेशन पुल से। मैं पूरे दिन मेरा एक, मैं जहाँ बैठती हूँ पीछे दीवार है जो, उसके साथ ऐसे करके एक तकिया लगा के इसके नीचे रखती थी। और भाई जब से ये दांत निकलना शुरू हुआ है, पानी की प्यास इतनी लगती है, ओहो मैं ऐसे इतना पानी तो मैंने ज़िंदगी में कभी ना पिया होगा एक दिन में जितना अभी पी रही हूँ मैं इस दांत के चक्कर में। Finally what I did was I called up my niece. वो अभी चार पाँच या छः साल की है, I don't remember exactly, one या टू में ही है, ठीक है। तो मैंने उससे पूछा तो कितना दांत का दर्द होता है जब तुम्हारे <laughs> दांत निकलते हैं? तो उसने बोला माशी बहुत होता है। And then I was like चलो I am not the only one जिसको ज़्यादा दर्द हो रहा है। तो बड़ा अच्छा लगा कि सिर्फ I am not the only one सुन के। हाँ मतलब पता है कि सबके ही होते हैं, पर तभी भी कंफर्म करना चाहती थी मैं। हाँ तो फाइनली मैं रखती हूँ, वरना मैं ना आधा घंटे का ब्लॉग बना दूँगी। तो इसी के साथ यहाँ समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे ब्लॉग बनाते बनाते, ब्लॉग देखते देखते, कमेंट सेक्शन में, डीएम में, जैसे भी मिलेंगे मतलब मिलेंगे। और अभी यही समाप्त करते हैं। तो समाप्त करने के बाद तो ऑब्वियस सी बात है बाय बाय आएगा, तो बाय।